नमस्कार किसान भाइयों आज हम पढ़ने वाले हैं इंपोर्टन एकोनॉमिक ट्रेट्स पोल्ट्री अब कुई यह है कि इकमेंगे तो मैं आपको बता दू को इंकं पे इसका असर हो पर या तो पांश तर प्रदक्ष्ट गोग हम देखते हैं तो इकमेज़ पर दो श्कॉस म क्य friendships देखते हैं तो वो इकनोमिक्स अब सबसे हम हर्य का एकनोमिक्स अज़ता है अलग होते लेयर्स की अलग होते हैं तो यह वाला जो है इसमें मिक्स किये हुए ठ्रेड्स उसी में है वर्डेजर देज इसी में बीड़र ट्रेड्स इसी में तो हम वन दायए एक प्रडाक्शन पर हम पर उसमें सलिशन एक प्रंडरक्शन जो है को तके ड्रेट्स मेलें सुलीचनु आखे ने अ है दिlerude तो जैसे कि हम जानते हैं एक प्रोडक्शन 20 विग 20 विग से स्टार्ट हो जाता है और वो जब तक मुर्गी मरती है तब तक वो अंड़ा देती है जब बुड़ी हो जाए मुर्गी थोड़ा थोड़ा कम दे लेकिन उसमें जो होते हैं वो थोड़ा-थोड़ा उसको नुट्रिशन मिलेंगे वैसे वैसे उसमें एक बंते रहते हैं तो में है कि एक production जो होता है एक जनरली 20 से स्टार्ट हो जाता है इनके सब और एक प्र्डक्शन जो होता है व्हारी दो होता है एज की हिसाब से और डिकलाइन कभ होगा मतलब जो अंड़ा होता है जन्ड़ली 72 टक अंडा अच्छा कहसा प्रडक्शन होता है 72 मतलब एक साल तक यह उसके बाद फिर मॉल्टिंग में जाती है तो सेकंड लेंग साइकल में अंडा उससे थोड़ा कम आता है और एक साइट फोड़ी बड़ी होती है फिर उसके तो उसमें और मोल्टिंग में जाएगी और बड़ा होता है उसकी बड़ी-बड़ी होती जाती तो एक साइज बढ़ता है थोड़ा सा जो पूलेट होता है तो जैसे कि हम जानते आज मैं आपको बता दू आज करीबन रोज हंडा देती है इसका मतलब अभी एक प्रोड़क्शन प्रोड़क्शन स्टार्ट होता है उसके उसका पिक पिरेट जाता है मतलब सबसे ज्यादा जो होता है तो मुर्गया शुनवात में जैसे सब्सक्राइब होता है और यह जो एक प्रोड़क्शन होता है वेरिबल होता है ब्रीट ब्रीट स्ट्रेंट लाइन्स तो एक प्रोड़क्शन जो होता है मेजर्मेंट के अलग अले होता है एक हेंडे और हेंडे और हेंडे नंबर कैसे निकालते हैं तो जैसे हमने सो मुर्गिया डाले और एक साल में सो मुर्गिया ने कितना अंड़ा दिया वह हो गया हेंडे नंबर होता है है कि हमने सो मुर्गिया डाले उसमें से कितनी मरी फिर उसका जो दीन कितने दीन था एक कितने मुर्गिया थी उतने पकड़ जाते उससे निकालते कितना था परसिश्टन सी कितनी इंटेंसिटी कितनी रेट आप ले बूडिने स्पॉज इन्वार्मिटर फैक्टर लाइक सीजन एज बिसी कंडिशन नूट्रिशन एंड डूरेशन एंड इंटेंसिटी ऑफ लाइट अफेक्ट द एक प्रॉड़ाक्शने चिकन मतलब कोई एक रिजन नहीं है जिस जो एक प्रॉड़क्शन को अफेट करता हो इस नंबर आफ रिजन तो आप लोगों को हमें सारी बातों को सोचना पड़ता है कि मुर्गी अंडा दे रही है कम सक्क्यों दे रही है जब हम सारी बातों को करेंगे तब हमें सोलिशन मिलेगा और मुर तो जब मुर्गी अपना पहला अंडा देते देती है लाइव का उसको बोलते हैं उसके जब सेक्षिल मैचुरूटी जनरली कि विक के बीच में होता है अगर चोटी बीड है तो जल्दी देगी वह जल्दी अंडा देगी वह ज्यादा अंडा भी यह कहा जाता है लेकिन नैच्रिली जल्दी अंडा देना चाहिए यह नहीं कि हमने उसके लाइब जो फोटे पिरेड है वह बढ़ा दिया शुरुवात में ग्रोइंग तब यह अर्ली मैचुरूटी उसके आ सकी है तो ऐसा नहीं चाहिए नैच्रिली अगर वह जल्दी अगर अंडा देना स्टार्ट कर देती है तो वह ज्यादा देता है कि इसका करने का मतलब यह है तो जासे लाइट ब्रीट होती है वाइट लेगान ज्यादा अर्ली मैचुरूटी है उसमें आज कंपे टू ड्वेल पर पर बिदिसे न्यू हैं चैर आ रहा है यह यह लेट देती है अंडा और क जल्दी आएगा लेकिन ऐसे अर्ली मैचुरूटी लाकर कोई फाइदा नहीं उसका जो अंडा होता है यह पूर साइस का चोटा होता है बहुत सारे डिफेक्स आते उसमें इस इसले टू अर्ली मैचुरिंग जेरफोर नॉट कंसिट बीजारेबल इसले बहुत जल्दी नह चीज़से एटीन विक्स में आता है तो ठीक है हम अगर फिपीन विक्स में ला रहे फोटो पिरेट बढ़ा के तो वह ठीक नहीं है जो क्यों उसक्ते क्या होता है अब परसिटन से देखे यह फोटो लिखें यह अंडा दे रही है पहला अंडा देने से लेके अब यह मोल् यह इस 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 इवंटी टू विक्स नहीं होता है 65 विक्स तो 365 डेज पकर लोगा अगर मुर्गी देने अंडा देने से लगकर मोल्टिक मतलब उसके बात क्या होती है उसकी जो फीधर है वह चले जाते है मुर्गी के हमने बहुत सारी बार देते कड़कनात के भी फीधर च पीरेड है वह एक साल का हो चुका है और उसके कारण उसके वह जो मुर्गी अपने फीधर छोड़ देती है उसको मोल्टिंग होती है हमार्टिशन मोल्टिंग भी कर सकते हैं तो फीधर चोड़ना उसका छोड़ने का मतलब क्या होता है कि वह फिर जैसे साप अपनी वह एक प्रोडक्शन में आते हैं लेकिन फ्रस्ट साल में जितना अंडा दिया उतना नहीं देगी सेकर्ण साल में अंडा कम देती है यह होता है तो जो पर्सिस्टन्स होती है अगर 365 डेज या 72 वीक्स ऑफ एज तक अगर वह अंडा दे रही है तो अच्छी मानी जाती है अग लेकिए सेवंड़ों टीवी के अगर निश्टे कांबर 65 कर रही है तो उसकी काम है तो यह अंडा देने से लेके तो जो पीरेड होता है वो कितना अंडा कितने देर तक लंबे पिरेड तक मोल्टिंग जाने के पहले अंडा देती है वह होता है अब इंटेंसीटी क्या होग कि एक स्टांडर इंटर्वल टाइम में कितना कंट्यूनेस अंडा दे रही है विदॉट पहुज जाने से जाना नहीं उसने उसको बोलेंगे इंटेंसेटी और फ्राम देश्ट अप्टू मोल्टिंट यह दोनों का डिक्रेंस यह बहुत इंपर्टन है लॉट इंटर्वल बिट्विंट शॉटर फॉर गूड लेर यह जो इसका जो पीरेड होता है यह अगर शॉट गूड लेर है तो इसका जो इन बेट्विन टूट् जैसे भी उसको पॉल्ड बहुते लेकिन सेवन डेस यहां सेवन हैं और को जितना पहुत छोटा होगा उतना इसकी इंटेंसेटी भी जादा मानी जाते उसके बाद बुड़ीनेस बुड़ीनेस क्या होता है एक बुड़ीनेस मतलब अगर मुर्गी कोई अंडा देती है तो लेकिन इसका साइड इफेक्ट यह है कि जब मुर्गी बूड़ीनेस हो जाती है तो वह अंड़ा देना बंद कर देती है तो यह जो ब्रीड है यह ब्रीड में बहुत कॉमन है और वाइट लेगान में बिलकुल नहीं है इंट ब्रीड प्रॉड़ीनेस तो अगर हमें अगर हमरे पास सेटर हैचेर नहीं है तो पॉस्छ तो जोता है यह कम से कम सेवन देज का तो हो गया लेकिन जतना ज्यादा लंबा होगा वह इनिवस्ट्री प्रॉपरशनल हो अगर ज्यादा लंबा पॉस इसका प्रॉड़क्षिंट का कम जाएगा तो यह पॉस्ट इंपॉर्टन एक वह और यह कम होना चीए पॉस और ज्यादा होना चीए अब फीड कंजम्शन जो होता है जो हमारी लेयर से उसमें फिर का नेशन मतलब कितना अंडा खाके कितना अंडा दिया यह यह निकालेंगे क्योंकि हमें पता हमें पता है जो कॉश्ट होता है वह फीड का होता है तो हमें अगर फीड अगर उसको खिलाने बचा नहीं है तो हमें प्रॉफिट हो सकता है तो इसका मतलब यह एका कि फीड कंजम्शन अच्छा होना चीए कम खाके ज्यादा इदेना तक बहुत बढ़ी प्रडेक्शन के लिए राशन ज्यादा लगेगा और यह मार्केट में जो अंडे बेचते वह ड़न की सबस्क्राइब कि इसप्से से अगर दोस्तों के दा सब्सक्राइब करने के लिए कोश्ट ज्यादा पड़ती है इसलिए कि अच्छा रहता है बोडिवेट ऑपाड़ी ये बाइलर दोनों की अगर बहआएं अगर ब्रॉडिवेट ज़ो होता है वह कम होना चीए एक प्रॉडिवेट ज्यादा से ज्यादा होना चीए लेखो लेयर में क्या होता है अगर लेकिन ब्राइलर में क्या होता है जितना बड़ा बॉड़ी वेट होता है उतना अच्छा उसका ज्यादा मिट निकलेगा प्रॉफिट हो जागा तो हमेशा जो लेयर होती है यह लीन होती है होता है तो बॉड़ी वेट के बार में हम बोल सकते हैं उसके बाद जो एकनोमिक ट्रेड्स है वो है एक वेट लेयास में तो एक वेट देखो एक वेट मैंने बताया कि होता है चुकन का 58 ग्राव होता है थैय ज्यादा अन्डा बड़ा नहीं होना चीही है और ठोटा भी नहीं हो लिए का ये इंटरनल क्वालिटी अगर उसमें क्रैक्स तो नहीं है इन उसमें शेल शेल कैसे उपर की जो है पतली तो नहीं है पतलियों की दमने कैसियों अगर देना पड़ेगा यह सब चीज़ हमें देखने पड़ती एक वेज में और मेडियम साइज अंडा बेस्ट होता है है कि लिए ब्रीडर हो तो या ल में क्या आता ब्राउन एंग ज् Character हमें क्यों एक ज्यादा पैसा देगा हमें कुकि यह वह देख है कि ऊटल्क यह थी मिएंग अन्डा होता है जिसको यह अंडं़े हैं एड वाले लेकिन ज़्यंदा जादा प्रडेक्शन जाला हो जाएगा लेकिन ब्राउण देखने पर देखने पर के लिए अ क्रेक्षाइब तूट तूने जागा ट्रे में रखते ही अगर उसका शेल तूट गया तभी लोग कोई नहीं लेंगे उसका टेक्चर गैसा है यह सारी चीज़ हमें देखना होता है उसके बाद हमें देखना होता है उसमें जहांतोफिल जो योग है योग डार्क पीला होना चाहिए डार्क यह जो में में वह खिलाने से यह तो मैरी गोल्ड जो फ्लावर होते हैं गेंदे के फूल वह खिलाने से भी वह अंदर का उसका यह लो होता है अब अब बोडी साइस को अभी यह यहां से लगें बाहमारे एकॉनमिक स्टेट अब रहां तो ब्राइलर में जितना बड़ा होता है जैसे फोटो लगारे ब्राइल कॉप्स से इंनुंन्रेक यह जितना बड़ा होगा उतना अच्छा यह वाइट लेगान देखो कैसी तो जतना पतला को एंडा ज्यादा देगा और बॉड़ी होगा उसका मेट के लिए जादा यूज होती है जहादा बॉड़ाइलर में ज्यादा इंपोर्टम चैसे है यह सारी बॉडी साइज उसका ब्रॉड़ प्रॉपर्पर्शन इंके सब राइलए अब ग्रोथ जो ग्रोथ होती है यह हमें मेड टाइब बड़ में ज्यादा इंपॉर्टन होती है लेकिन जो ब्राइलर होता है वह हमें 30 देज में तो उसमें घ्रोथ कितनी फास्ट होती है वह देखना होता उसके लिए फिर आपको लगेगे उसका अच्छे क्वाल्टी का जीन लगेगा अभी बहुत अच्छे क्वाल्टी है ठीच अब हो जाते हैं अब धी अभी बात कि मैंने चुजा बड़ा भी होना चीन होगे लेकिन चुजा तो बड़ा होना चीह एट थायम उसमें कम खाना वी चीह यह बहींडे अगर समझों कि चार किलो खाना खाके अगर वह दो किलो बंद रहा है तब भी कोई फाइदा ने क्यूंकि टू वन इस्टू टू का एपसी आर बनेगा तो दो चार किलो खाके अगर दो किलो बना का आज के टाइम जो एपसी आरे 1.5 सबसे अच्छा मना जाता है 1.4 1.5 मैग्जिम हो सकते 1.6 अगर 1.6 के उपर अगर रहे इसका मतलब वह लॉस में जाएगा कई ना कई बिजमेस तो हमें जब भी हम हमारा बही है तो आज के आसमान को चुए आज मेरे ख्याल से 52 50 रूपीज का एक केजी खीड मिलता है इतना ज्यादा कोष्टली जो है हमारी फीड है उसको हम यह अपस्यार बहुत अच्छा बहुत अच्छा होना चीए फीड का तभी उसमें बचेगा कुछ उसके बाद है फर्टिलिटी और अच्छ विल्टी तो यह जो कि फायदा नहीं हमें लॉस हो करते एक तो हमें मैं आपको बता दू बीना अंडे तोड़े हम बता नहीं सकते कि वह बाहर से या तो उसको फिर हमें इंकुबेट करना पड़ेगा टेमपरेचर दिना पड़ेगा तो उसमें पैदा होगी उसके बाद हमें पता चलेगा अगर समझो कि पहले चुजा मर गया तब यह वह लेकिन हो चुजा नहीं बना क्या होती है मतलब चुजा निकला तो जो फिर्टी होती होती हुए इसे निकलती है दो है जो होती है जो होती है एज आज सीजन नुट्रिश्टिशनल स्टेटस अप्लाग डिसीजेस मैंडिजमेंट कंडिशन यह सारे जिए बहुत सारी चीज़ होती है जो कि फट्ट रिटीड़ी भी आफेड करती है है लेकिन है जो हम है कि यूज करते हैं वह करते हैं ज्यादा बड़ा इनकी होना चाहिए क्या कि है एक ताइम में आना चाहिए अगर एक्ट्रिम लार्ज इसका ना होगा जोस्माल होगा इसका बीस एसवा न तो एक दिन में निकलना होता हम है तो उस टाइम तो सारे चूज़े एक टाइम नहीं इसलिए हमें medium size के अंडे यूज करने होते ताकि hash at one time निकले उसके पाद वाइबिल्टी वाइबिल्टी का मतलब होता है जिन्दा कितना पर से जिन्दा रहने की उसकी शम्ता बढ़ की तो ब्रॉयलर में यह बहुत important वाइबिल्टी क्योंकि देखिए ब्रॉयलर ऐसी चीज़ बनी है कि 32 33 डेस में दो किलो का बच जाता है लेकिन क्या उसकी इंटर्नल और उसका होता है ना लीवर होता है ना उसकी और पार्स होते हैं बस वह दो किलो का बन रहा है फिर भी उसको चड़ा चड़ा के वह सिरेक्शन करकर बन जाता है लेकिन इस कारण क्या होता उसके हाड उतना डिवलोप नहीं होता उसलिए उसमें ज्यादा आती है वीमारी की रेजिस्ट्रंस पावर कम होगी है बढ़ की उसलिए हाड अटेक कॉमन होगे ब्रॉयलर में इसलिए वाइबिल्टी यह एक करेक्टर है कि हमने हाजार 1000 बर्ट रखे तो 32 तक कितने चुज़े बचते हैं यह हो गया समझो हाजार में से अगर सो मर गए इसका मतलब उसका 90% हो गया 10% हो गया इस तरह हमें जितना वाइबिल्टी जड़ा उतना वह काम का अगर भाइबिल्टी हो रही है हो रही है कोई फाइदा ने क्योंकि वह तो मॉट्टिलेटी उस सिदा पैसा खत्म हो जाएगा हमारा बेस्ट होगा उसके बाद यह जो फोटा है यह थोड़ी गेम्स या फोट में जो यह उसमें यह काम की होता है को और कॉम से हमें ब्रीड भी पता चलती है जनरली जो चार कॉम हम यूज करते हैं सिंगल कम रोज को फीकम और वालनट को अभी-अभी मैंने यह सिंगल कॉम तो हमने इस देखा होगा आपने जो पी को मुटा है यह हमारे असील मुर्गे में देखता है और जो कड़कनाथ होता है उसमें जनले सिंगल को मुटा लेकिन उस जाप पहले मैंने हमारे पोल्टि फार्म है कड़कनाथ का आरे स्क्राम है वहां पर रोसकॉम दिखा आप बता सकते रोसकॉम कैसे आया कड़कनाथ में इसका एक खासीयत होता है जब सिंगल को कोई भी अगर बंती है अगर single comb अगर P comb bird के साथ अगर cross हो गया तो next जो प्रोजणी होगी वो P comb वाली बनेगी अब rose comb bird अगर single comb bird के साथ अगर cross होता है तो next जो generation होता है वो बच्चे सारे rose comb क्या आते हैं ये important है निकलता है यह बहुत कॉमन कुछते हैं कि पी को मिद्ट रोज को कुछ सा कूम निकलता है अब स्कीन कलर स्कीन कलर हम जैसे पढ़ यह तीन कलर दो कलर की तो होती है यलो और वाइट यह दो इंपोर्टन होती है तो तो है यलो जो है वह अठेज आतरो व्ट उय्हां जो है यह में अधिम नोखी तो यह संजो है और यह इंक्राइट। स्किन डॉमिनेंट यलो कलर अगर दो बड़ है एक की स्किन वाइट है और एक की यलो है तो नेक जन्वरेशन में कौन सी स्किन जाएगी तो वह जाएगी वाइट कलर स्किन अब उसके बाद आता है यह लोग यह लोग कलर से हम बता कर सकते हैं कि कुन से कहा की यह थे हैं उसके और जिसकी यह यह लोग कलर रेड आ है इसका मदब यह लेकिन इसमें खासियत यह है कि कुछ कुछ एक्सेप्शनल बीड़े जैसे इंग्लिश जो अमेरिकन क्लास में लैमोनाज जिसका यह लोग कलर जो होता है यह इसके खासियत यह है कि जिसका यह लोग जो कलर का होगा वह कलर का अंडा देता है लेकिन इसमें एक्सेप्शनल होता है जैसे दौर्किंग रेट का इंग्लिश क्लास की ब्रीड है और जब लेकिन यह अंडा वाइट कलर का देता है इसका यह लोग लेकिन इंडा देखें वह लेकिन प्लूमेज होता है यह हमारे बड़ में अलग-अलग कलर दिखता है कोई ब्लैक कलर का दिखता है कोई रेड कलर का दिखता है कोई ब्लू कलर कोई कोलंबिया अलग-अलग कलर के हैं यह क्रॉस होके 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 कोई अलग-अलग कलर कलर बन जाते हैं तो प्लूमेश पैटर्न होता है एक लाश्ट इकोनामिक इसमें इक नेकेड नेक नेक मतलग यह नेकेड नेक इसके जो नेक होते हैं यह इसके पीदर नहीं आते यह ही स्ट्रेस में अच्छा होता है जो ही अपनी हेड़ पहार छोड़ देता थे मरता नहीं उसके बाद फीज इसमें अच्छा है लेकिन यह जो है फ्रीजल बढ़ इसमें केरिवर ट्रॉपी का नजो है हमारा केरी का उसमें फ्रीजर नेकेड नेक दोनों जिन डाले हुए तो वह उसकी प्रोथ भी अच्छी है कि लोगे अच्छी पीद्रिंग इसमें अगर फीजर की जो ग्रोथ है उससे मेल और फिमेल पता चल जाता है थैंक्यू और मैं स्पेशल थैंक करता हूँ डॉक्तर हमारे डॉक्तर यामें मलीक सर जो की हमारे हेड़ है और उनके कारण यह पीपीटी बन पा रहे है थैंक्यू सो मच झाल यह बनादा यह झाल जाता है झाल झाल